actor बनना कोई हंसी खेल का काम नहीं है कि जो चाहे बन जाए। इतना ही आसान होता तो देश का हर गोरा नट्टू कह रहा actor बन जाता। actor बनने के लिए टैलेंट बहुत जरूरी है और बिना टैलेंट के तो सुंदर चेहरे वाला भी actor नहीं बन सकता। स्क्रीन पर आके स्टार बना तो बहुत दूर की बात है। दिन रात मेहनत करनी पड़ती है, पढ़ाई करनी पड़ती है, याददाश्त को तेज करना पड़ता है, तब जाकर विद्या आती है। और हाँ, इन सब में ना भाग्य यानी कि लक बहुत मैटर करता है। चलो मान लिया जाए कि भाग्य ने तुम्हारा साथ दिया और तुम actor बन गए, फिर बेटा जी वहां बने रहने के लिए भी बहुत मेहनत करनी पड़ती है, आसान नहीं होता। सोचो कि जो तुम एक्टरों को स्क्रीन पर करता हुआ देखते हो वो सब कर सकते हो? Dance, drama, tempo, pitch, rhythm, उच्चारण और फिर Acting. और हाँ, गाना बजाना भी थोड़ा बहुत आना चाहिए। अब तुम ये सोच रहे होगे कि ये सब तो हम कर ही लेते हैं, हंसना, रोना, डराना, धमकाना, इसमें कौन सी बड़ी बात है, और लोग वाहवाही भी करते हैं। पर बेटा जी, ये सब कुछ जो है ना वो सिनेमा के लिए तकनीकी रूप से दोबारा सीखना पड़ता है ताकि एकदम नेचुरल लगे। अब तुमने ठान ही लिया है तो चलो हो जाओ शुरू। ये सब जो लिखा है ना उसे सौ दो सौ बार अच्छे से पढ़ो और फिर आईना यानी कि शीशा, मिरर, उसको अपना सबसे अच्छा दोस्त बना लो, क्योंकि हाँ <laughs> सही पकड़े हैं, आईना कभी झूठ नहीं बोलता। हो जाओ शुरू। <sighs> actor बनना ना कोई हंसी खेल का काम नहीं है कि जो चाहे बन जाए। इतना आसान होता तो देश का हर गोरा नट्टू कह रहा actor बन जाता। actor बनने के लिए ना टैलेंट जरूरी है। हाँ, बिना टैलेंट के तो अच्छी शक्ल वाले भी actor नहीं बन सकते। स्क्रीन पर आके स्टार बनना तो बहुत दूर की बात है। इसके लिए ना मेहनत करनी पड़ती है, दिन रात मेहनत करनी पड़ती है, पढ़ाई करनी पड़ती है, याददाश्त को तेज करना पड़ता है, तब जाकर विद्या की देवी हाथ आती है। और हाँ, इन सब में ना लक यानी कि भाग बहुत जरूरी है। चलो मान लिया जाए कि भाग्य ने तुम्हारा साथ दिया हो, तुम actor बन भी गए, पर वहां बने रहना भी ना आसान नहीं है। सोचो, जो तुम एक्टरों को स्क्रीन पर करते हुए देखते हो वो सब कर सकते हो?
डांस, रिदम, टेंपो, पिच, उच्चारण और फिर Acting. और हाँ, थोड़ा बहुत गाना बजाना भी आना चाहिए। अब तुम ये सोच रहे होगे कि इन सब में क्या बात है, ये तो हम ऐसे ही कर लेते हैं। हंसना, रोना, डराना, धमकाना, साफ बोलना और लोग वाहवाही भी करते हैं। लेकिन बेटा जी, ये सब कुछ जो है ना, वो तकनीकी रूप से सिनेमा के लिए दोबारा सीखना पड़ता है ताकि एकदम नेचुरल लगे। पर अब तुमने ठान ही लिया है, चलो करते हैं शुरू। ये सब कुछ जो लिखा है ना, उसे सौ दो सौ बार अच्छे से पढ़ो, मन लगाकर ध्यान से। और फिर कैमरा, हाँ मिरर, आईने के सामने खूब प्रैक्टिस करो, क्योंकि आईना सबसे अच्छा दोस्त होता है, वो कभी झूठ नहीं बोलता। actor बनना कोई हंसी खेल का काम नहीं है कि जो चाहे बन जाए। इतना आसान होता तो देश का हर गोरा नट्ठू खैरा actor बन जाता। actor बनने के लिए ना टैलेंट बहुत जरूरी है। ना सुंदर शक्ल वाले भी बिना टैलेंट के actor नहीं बन सकते। स्क्रीन पर आना और स्टार बनना तो बहुत दूर की बात है। इसके लिए ना दिन रात मेहनत करनी पड़ती है, पढ़ाई करनी पड़ती है, याददाश्त को तेज करना पड़ता है, तब जाकर विद्या आती है। और हाँ, इसमें ना लक यानी कि भाग्य बहुत मैटर करता है। अब सोच लो कि भाग्य ने तुम्हारा साथ दे दिया और तुम actor बन भी गए, लेकिन बेटा जी वहां बने रहने के लिए ना बहुत मेहनत करनी पड़ती है, इतना आसान नहीं है। सोचो, जो तुम actor को स्क्रीन पे करते हुए देखते हो वो सब कर सकते हो? डांस, रिदम, टेम्पो, पिच, उच्चारण और फिर Acting. और हाँ, थोड़ा बहुत गाना बजाना भी आना चाहिए। अब तुम सोच रहे होगे कि ये सब करने में क्या है, ये तो मैं वैसे ही कर लेते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। डराना, हंसना, रोना, धमकाना और साफ बोलना सब होता है। लेकिन बेटा जी, ये सब कुछ सिनेमा के लिए तकनीकी रूप से दोबारा सीखना पड़ता है ताकि नेचुरल लगे। चलो, अब तुमने ठान ही लिया है तो शुरू करते हैं। ये सब कुछ जो लिखा है ना, सौ दो सौ बार अच्छे से पढ़ो और फिर मिरर यानी कि आईने के सामने बोलो, क्योंकि आईना हमारा सबसे अच्छा दोस्त है, वो कभी झूठ नहीं बोलता। <laughs> हो जाओ शुरू।